क्या व्यवस्था है और क्या सर?
मैं जावेद खालिद, प्रधानाचार्य एफआर इस्लामिया इंटर कॉलेज बरेली और केंद्र व्यवस्थापक के रूप में कार्य कर रहा हूँ। इस समय चार सौ इक्यासी बच्चों की हाई स्कूल की परीक्षा थी और जिसमें से बानवे बच्चे एबसेंट हैं, बाकी बच्चे जो हैं आए हुए हैं और हम्म, और बच्चों के लिए प्रवेश के समय उनकी थर्मल थर्मल स्कैनिंग हुई और सभी बच्चों को मास्क वितरित किए गए, पानी वगैरह की सारी व्यवस्था है। सभी कमरों में सीसीटीवी कैमरे और वॉइस रिकॉर्डर लगे हुए हैं और परीक्षा सुचारू रूप से संपन्न हुई।
शहीदों के मजारों पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पर मिटने वालों का यही बाकी निशा होगा। अंग्रेजों की गुलामी से आजाद कराने के लिए मुल्क हिंदुस्तान पे कुर्बान होने वाले खान बहादुर खान की मजार पर चादर की जगह कूड़ा, फूलों की जगह शराब की बोतल पड़ी मिली, जिसको पैगाम इमाम हुसैन सामाजिक संस्था के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने हटाकर मजार की साफ सफाई की। आज शहीद वतन खान बहादुर खान साहब की मजार पर पैगाम इमाम हुसैन सामाजिक संस्था उत्तर प्रदेश के पदाधिकारियों ने चादर पोशी व गुलपोशी कर फातिहा पढ़ी। आज दिनांक 24 मार्च 2022 को जब पैगाम इमाम हुसैन सामाजिक संस्था के अध्यक्ष हकीम माहिद हुसैन, उत्तर प्रदेश प्रभारी फैयाज खान, महासचिव ताहिर अली खान, वरिष्ठ उपाध्यक्ष राशिद मंसूरी, मंडल बरेली प्रभारी वाजिद अली खान, मंडल अध्यक्ष यूसुफ खान, सचिव डॉक्टर तस्लीम आरिफ, भूरे भाई आबिद हुसैन आदि पदाधिकारी जब खान बहादुर खान साहब की मजार पर पहुंचे तो वहां पर गंदगी का अंबार पड़ा हुआ था, जिसको खान बहादुर खान साहब के वंशज नवाब लियाकत अली खान को साफ कर रहे थे, जिस पर पैगाम इमाम हुसैन सामाजिक संस्था के पदाधिकारियों ने मिलकर मजार परिसर की सफाई की और जिला प्रशासन की घोर निंदा की सफाई करने के बाद पदाधिकारियों ने नवाब लियाकत अली खान हकीम माहिद हुसैन के साथ मजार पर गुलपोशी व चादरपोशी की और फातिहा पढ़ी। इस मौके पर खान बहादुर खान साहब की वंशज मोहतरमा शगुफ्ता खान, कुतुबुद्दीन तस्लीम का मौजूद रहे। इस मौके पर खान बहादुर खान साहब के वंशज नवाब लियाकत अली खान ने बताया कि 24 मार्च 1860 की वे यह सुर्ख सुबह बरेली में सत्तावनी क्रांति के नायक खान बहादुर खान को सैनिकों की सुरक्षा में शहर छावनी से कोतवाली पैदल ले जाकर सात बजकर दस मिनट पर फांसी पर लटका दिया गया। यह सजा उन्हें देश को अंग्रेजी हुकूमत से लड़ने के जुर्म में दी गई थी। तख्त ए मौत पर जाने से पहले ये क्रांतिकारी नेता पूरी तरह से शांत बेखौफ था और फांसी से पहले उन्होंने ऊंची आवाज में कहा, मैंने एक सौ से ज्यादा अंग्रेज कुत्तों को मारा, मैंने ऐसा करके देश का मान रखा है, ये मेरी जीत है। फांसी के बाद बरेली के इस जांबाज वतन परस्त क्रांतिकारी को जिला जेल के हाथे में बनाई गई एक कब्र में दफन कर दिया गया। खान बहादुर खान का जन्म एक हजार सात सौ इक्यानवे में हुआ था। खान बहादुर खान रोहेला सरदार हाफिज रहमत खां के वंशज थे।
रहमत खां के बेटों में जुल्फिकार अली खां इनके पिता थे। उनका ननिहाल कठेहर में था। पिता बरेली शहर में आकर बस गए। यहाँ के भूड़ मोहल्ले में नवाब के ठेरे पर इनके परिवार की रिहाइश थी। इनका विवाह शाहजहांपुर के मीरनपुर कटरा में कमाल की बेटी मुमताज से हुआ था। वे यहाँ के सदर न्यायाधीश थे। उन्हें दो पेंशनें मिलती थीं, एक ब्रिटिश सरकार के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश की और दूसरी हाफिज रहमत खां के वंशज होने के नाते क्रांति से।